नमस्कार दोस्त में नाम रुपेस और आप देख रहे हैं जंडल पब्लिक सेवा दोस्तों अगर आप लोग भी बिहार के निवासी हैं और किसान है तो आप लोगों के लिए बहुत ही बहत्रीन योजना आ चुका है आज की स्वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे बिहार कर सकते हैं जब आप लोग उसे किसान नंबर मांगा जाएगा यह योजना जो है दोस्तों अभी अभी ही आया हुआ है और केवल भी बिहार के कुछी जिला में लागू हुआ है तो हम आप लोग को इसका नोटिफिकाशन भी बताएंगे और साथ में आप लोग को फोरम अब यहां पर बताएंगे और यहां पर जो है उसका अनुदान का राची जो यहां पर बताएंगे अब यह समझ लिजिए कि कौन से खेती करने पर कितना आप लोग को लाभ मिलेगा यहां पर कहा गया है कि ओल का खेती है जो है उसमें टोटल आपको यहां पर जो है लागत काई-काई जो है लाख में दिया गया है यानि कि 0.82 लाख है तो इसको जो आपको हम रुपिया में करगे आपको बताते हैं कि यह प्रोजेट का कोश्ट जो टोटल कितना हो जाते है यहाँ पर कर्कुलेटर हम निकलते हैं और यहाँ पर जीरो पॉयंट कितना YouTube जिए यहाँ यह पर आपका यह सकते हैं अगर वन कैति करते हैं तो जिसमें आप लोग को 0.41 जो है आपको इतना लाक मिले रख है मतलब अनुदान मिले 0.41 लाक कंवर्ट कोई? 0.41 इतना करता है इस को गुना एक लक से करते से जाथाo ब्राबर करते हैं तो यहां पर देख सकते हो एक तारीस हजार टूटल जो है इसमें आपको अनुदान बिलेगा अगर आप ओल का खेती करते हो तब से मुझी परकार से हल्दी का भी है यहां माल लेते हैं हल्दी का जीरो पॉइंट दो सो तैस है तो इसका कितना रुपिया न गुद्ट कोष्ट बताय गया इसमें अलुधान जो मिलेगा आपको इतना गलेगा जीरो पॉइंट के खेती पर जो है अनुदान मिलेगा ठीक है अधरक का भी सेम उसी प्रकाट साब निकाल सकते हो जाने कि 66,000 का यह होगा आपको टुटल प्रोजेट कोश्ट और जिसमें आपको 38,000 रुपिया जो है अनुदान मिलेगा तो यहां तक तो आप समझ गए अब यहां पर कहा गया है कि एक छोप क्रियसा नियुक्तम 0.5 एकड़ एवं अधिकतम 4 हेक्टर रखवा में यूजना का लाव ले सकते हैं कम से कम भाई साब आपके पास 0.5 एकड़ होना चाहिए तो इसको भी हम निकाल देते हैं 0.5 एकड़ है ना तो इसको करते है 0.5 गुना जो इसमें 100 कर दे है ठीक है क्योंकि 100 डिसमील ब्लाबर एक इकड़ होता है तो कम से कम यहां पर देख से दो कि 50 डिसमील आपके पास जमी होना चाहिए तो यह आपका डिसमील में निकल जाता है अब यहां पर जो है अधिकतम जो हापके पास 0.5 एकर होना चाहिए और अधिकतम चार एक्टर तक होना चाहिए इस योजना का आवेदन जो है इस थी 13-2024 सपलों का आवेदन जो है जो कि स्टार्ट हो चुका है तो दोस्तों यह सब चुछ तो आप समझ गए होंगे अब आप यह समझ लेजे कि आपको इस योजना का लाप मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा यहां पर दुबन्नी, मुंगेर, पुर्निया, सिवान, सुपोल, सारं यह जो हम जिला का भी नाम बतला है केवल यही जिला में जो है अभी इस परकार का योजना जो है वह अभी लागू हुआ है अगर आप इस जिले के अंतरकत आ रहे हैं बात बाक्की का जिला जो है दोस्तों अभ केवल इनी जिले वाले को मिलेगा अगर आप लोग भी इस जिले से आ रहे है तो आप फोर्म को भढ़िए आप फोर्म भरने के लिए आपको यहाँ पर वेबसाइट दिया गया है यहाँ पर वेबसाइट केवल इतना चाब गूगल क्रोम में डाल करें सर्च करोगे तो इस परकार से वेबसाइट ओपन हो जाएगा थोरा साप नीचे करेंगे नीचे करने के बाद है यहाँ पर आपको दिख जाएगा एकी कृत उत्थान विकास योजना जिसमें आपको यहाँ पर 240 आभी तक में हो भी चुका है आपको करना क्या है यहां से आपदन करें का बटन आपको दिख रहा हुगा इस पर आपको सिंबल सा क्लिक कर देना है जैसे इस पर आप क्लिक कर दोगे इस परकार से इंटरफेस आ जाएगा यहाँ पर कहा गया है इस अभियव अंतरगत ओल हाल्दी और जो है इस परकार का इंटरफेस आज आज आगा तो यहां पर किसाम तपर हीसान नहमेर आप डालेंगे उसके बाद यहां पर सर्च करोगे तो इस परकार से आप लोका वह पर आपको करना है उसके बात जो है यहां पर अव्याब का नाम आपको डालना है ओल का खेती के लिए आफ़कर करेंगे या फिर हल्दी का और अदरघ का यहां पर तीनों है अभी हम आपको notification में बता ही दियें कि all के कितना मिलेगा हल्दी पर और द्रग पर कितना मिलेगा अब आप यहां से अपने हिसाब से इनको select करेंगे जो आप select करना चाहते हैं उनको आप यहां से select कर लिजेगा उसके बद यहां पर जीला आ रहा है तो जीला का नाम अपने आप अपने जीला का नाम यहां select करेंगा पर आपको बता देगा कि आप जो सीचाई खेत में करते हो यानि खेत जो करते हो उसमें पानी आप तो आप कहां से लाती हो जैसे की बोरवेले से पानी देते हो या फिर नहर से या फिर कुवा से या फिर आन्य या फिर किसी भी परकार का वहां पर कोई भी विवस्था हैं ही नहीं कुछ नहीं है तो यहां पर नहीं लागू पर click करेंगे अब जैसा भी होगATT आप अपने हिसाब से इनको select करेंगे जैसा भी होगा वैसा इनको यहां से select कर दीजेगा फोर एग्यापल हम यहां पर नहार डाल देते हैं जैसे दोस्त हम यहां पर नहार डाले हुए हैं अब यहां पर सीचाई pump के बारे में आपको बताना है कि यानि कि जो आप खेत पटवन करते हो तो उसमें जो है बिजली का यहां पर pump है डीजल पंप है या फिर अन्य है या फिर लागो नहीं है मतलब जो आप मसीन चलाते हो ना वो किस परकार का मसीन मतलब वो मसीन चलाते हो कैसे चलाते हो इ drainage आप बिजली के द्वारा machine चलाते हो बिजली के द्वारा पटवन करते हो या फिर डीजल वाला machine जो है उसके माध्यम से करते हो या फिर किसी परकार का अन्य कोई machine है या फिर machine है ही नहीं तो वो आपने हिसाब से यहाँ पर सेलेट करेंगे ठीक है फोरेजनापल हम कुछ भी यहाँ पर डाल देते हैं अब उसके बाद यहाँ पर किसान का परकार आप से पूछा गया तो यहाँ पर एक ही आएगा रहीत अब दीखें रहीत का मतलब यही होता है कि जिसके नाम पर ज है अब यहाँ पर यह अपने हिसाब से इनको फिल करेंगे आम लेते हैं एक खताकेसरा को टाल दिए उसके बाद और है तो यहाँ पर ए dość- एक्जामपल डाले हुए है जैसे इतना डाल करके आप बाहर किलिक करोगे ना तो इस प्रकार से नीचे में आ जाएगा आप देखी यहां पर जो है नीचे आपको बताएगा बीज की मात्रा कुइंटल में 5.76 है मतलब हो जाता है 576 किलो 5 कुइंटल 56 kg हो जाता है तो इतना बीज के लिए ही हमको मतलब इतना पर ही हमको अनुदान दिया जाएगा जिसे आप ज़े करेंगे यहां आपको जमीन संब्दित पेपर को अप्रोड करना है जिसे कि आप लोगहा जमीन का रसिद प्रहता है या फिरलपीक हो जता है अब मा लेते हैं जिसके नाम से जमीन नहीं है वो क्या करेंगे तो वो जमीन का रसीद लगाएंगे और साथ में बंसावली को अटेच करके पीडिया बना करेंगे यहां पर अपलोड करेंगे ठीक है और इसके बाद आवे तक जो कर रहे हैं आवे दन उनका यहां पर चूज आपको फानल समीट कर देना है अब इसके लाव आगे कोई प्रोसेस नहीं है जैसे इतना करोगे ना तो आपके नमर बोटी पी आएगा आपका फानल समीट हो जाएगा तो यह फर्म भरने का प्रोसेस जो दोस्तों यही था हम आपको अल्मोस्ट सब कुछ बता दिये कि कौ आपको बता दिया जाएगा इस यूजना का जो भी आपका अनुदान होता है वह आपको दे दिया जाएगा जब आपको जाओगे डिस्टिक में तो वहाँ पर आपको आपना डॉकमेंट सब भी ले करके जाना है क्योंकि वहाँ पर फिजीकल वेरिफिकाशन होगा तो वह लेकर कर जाना है जो आप ओं-लाइन करोगे बात में आपको प्रeंट भी निगलेगा वो नंद लेकर कर जाना है और यह यहाँ को पर 不श्यक्रपण आ tutto है खाल लोट और तया लगांब अगर आप लोग रूची है तो आप लोग इसमें आप अधन कर सकते हैं अधरवाइस भईया आपकी मटजी तो अलमस्ट आपको सरजनकाडी दे ही दिया है दोस्तो अब इसके लावा और कोई जनकाडी चाहिए तो प्लीच आप में कोमेंट कर देज़ेगा जहां तक हमें पत आप मुझे कॉमेंट कर देज़ेगा वैसे दोस्तों हम इस वीडिव करते हैं अगर आपने पूरा इस वीडिव को वाच कर लिया है तो वीडियो देखिलें आपका ताहय ताहय दिल से धन्यवाद दोस्त मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ तब तक के लिए